Hello everyone and a very very warm welcome to all my लल्ला और लालियों। आज हम ले आए हैं वो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जहां से नंबर तुम पूरे के पूरे ला सकते हो। बिल्कुल जो थंबनेल देखा है तुमने वो बिल्कुल सही पढ़ा है। दो दो नंबर से भी आपका बेड़ा पार होता है। अभी तक हमने बहुत सारे एमसीक्यूज करे हैं जो तुम्हारी नैया पार लगाते हैं, अब तुम्हारी बेड़ा पार लगाएंगे ये सिर्फ दो दो नंबर वाले क्वेश्चंस। जब हम वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस की बात करते हैं ना स्टूडेंट्स, तो ये वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस को हम लोग बहुत हल्के में ले लेते हैं और उसकी प्रैक्टिस नहीं करते हैं। सोचते हैं क्या है लिख लेंगे, वहां पे क्या है ऐसे ही कुछ भी बता देंगे, कोई दोस्त थोड़ा सा ऐसे ऐसे कर देगा, उससे कुछ नहीं होता है। कॉन्फिडेंस जब ही आता है जब हमने खुद ने उसे बार बार पढ़ा है और लिखा है। और करना क्या है, एक या दो लाइन का आंसर ही तो लिखना है, इससे ज्यादा नहीं करना है। सोचो अगर तुम ये वाला पार्ट पूरा कर लेते हो तो कम से कम 18 से 20 नंबर तुम्हारे होते हैं। मैं सही कह रही हूं, अलग अलग बोर्ड्स में थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन 18 से 20 नंबर तुम्हारे ये सिर्फ दो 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 नंबर वाले क्वेश्चंस ले आते हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं इस पार्ट को, लेकिन उससे पहले I really want everyone to mark your presence here. यहां पे अपनी प्रेजेंस मार्क कर दीजिए और मुझे बताइए कि मैम हम प्रेजेंट हैं, we are all present here. आपकी सेना तैयार है यहाँ पे, मेरे सारे लल्ला और लालियां यहाँ पर आ चुकी है। ये दो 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 नंबर के क्वेश्चंस करेंगे। जब हम बात करते हैं ऐसे क्वेश्चंस की, तो ये क्वेश्चंस आपके हो सकता है कि पैसेज में भी देखने को मिल जाए, क्योंकि पैसेज में आपको कैसे देखते हैं क्वेश्चन, वन मार्क का क्वेश्चन पूछते हैं जो सीन पैसेजेस आते हैं तुम्हारे, यानी कि बुक में से ही एज इट इज आपका एक स्टैंजा दे दिया जाता है और उसमें से कुछ क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। तो यहीं से वो क्वेश्चंस उठ के आ सकते हैं तुम्हारे एग्जाम्स में। ये मैं तुम्हें आज वादा करती हूं कि एट लास्ट तक चलेंगे हम लोग, पूरा चैप्टर, पूरे पूरे जितना भी सारे सिलेबस में पार्ट है हमारा, वो पार्ट हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। आपको बस क्या करना है, आपको आंसर्स देते रहना है। कमेंट सेक्शन में आंसर्स नहीं रुकने चाहिए तो नहीं रुकने चाहिए। ये एक एक वर्ड है जो आपको कीवर्ड्स की तरह ऑलवेज याद रहेंगे, वो एक एक वर्ड को, एक एक सेंटेंस को लिख देना है कमेंट सेक्शन में। बस यही चाहती हूं मैं। चाहे आपने अभी तक शेयर नहीं किया है, लाइक नहीं किया है, मुझे अभी वो नहीं मतलब है, मुझे ये मतलब है कि तुम जो बताऊं मैं यहाँ पे उसे उसी वक्त याद कर लो, इसी सेशन में याद कर लेना है, इसी सेशन में इसको बार बार नहीं देखने की जरूरत पड़े, ये वादा कर लो। और चलते हैं हम बिना टाइम वेस्ट किए आगे बढ़ते हैं हम, क्योंकि आज ये सारा पार्ट हमारा ब्रह्मास्त्र टू एक्स का वेरी फर्स्ट वर्स्ट लाइव है मेरी यहाँ पे। So I really want your support and I am going to give my full efforts to you all. चलिए स्टार्ट करते हैं वेरी फर्स्ट चैप्टर का पहला पहला क्वेश्चन।
ये क्वेश्चन मैं बता दूं आपको, तीन बार मैंने खुद ने एनालिसिस किया है पूरा और उस एनालिसिस से पता किया है तीन बार डायरेक्टली आया है और चार बार आपके सीन पैसेज में आया हुआ है। तीन बार डायरेक्टली, चार बार आपके इनडायरेक्ट तरीके से यानी कि सीन पैसेज में दे दिया गया है। क्या ये क्वेश्चन नहीं याद करना चाहोगे तुम? क्वेश्चन क्या कहता है? क्वेश्चन है where the house was located, कहां था, किसका हाउस था? लेंचो का हाउस था। किसका हाउस पूछा है? लेंचो का हाउस पूछा है। कहां था located? On the top of low hill. Answer comment section में देना है आपको, बस इतना सा लिखना है, on the top of a low hill. कहां रहता था लेंचो? तो on the top of a low hill. इतना सा वर्ड यार, इतना सा वर्ड याद नहीं कर सकते क्या? इतनी बार तो हमने बोल दिया है, याद हो गया है मैम, सुनाई दे गया हमको, रिपीट कर लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। When did Lencho keep gazing at the sky? क्या हुआ था, क्यों वो स्काई की तरफ गेज कर रहा था, उसे घूर घूर के देख रहा था, किस चीज की वो वेट कर रहा था? सो आंसर क्या है? Lencho kept gazing at the sky because, अब भले ही ये देखो तुम्हारे दो नंबर का क्वेश्चन है, भले ही इस क्वेश्चन में हमें लिखना चार वर्ड है, लेकिन तुम्हें प्रेजेंट कैसे करना है, तुम्हें प्रेजेंट क्वेश्चन में से करना है बेटा। क्वेश्चन को मत भूल जाना कि क्वेश्चन को कैसे आपको रिप्रेजेंट करना है, आंसर लिखना है और उसके बाद में आपका राइट आंसर आएगा। थोड़ा सा एग्जामिनर को फंसाने की ट्रिक्स और जो टेक्निक्स है वो सीख जाओ, उन टेक्निक से ही तुम्हारे सारे नंबर्स आ जाएंगे। क्वेश्चन में से लिखा और ही होपफुली विश्ड फॉर रेन, हमें तो पता ही था कि वो रेन की वेट कर रहा है, वो क्योंकि चाहता ये था कि बारिश आ जाए जल्दी से जल्दी, हार्वेस्टिंग हो जाए जल्दी से जल्दी। हमारा आंसर हमें पता है, प्रेजेंट कैसे करना है वो भी आना चाहिए। ओके, आई होप कि आप सभी जने कमेंट में रेन तो लिख ही रहे हो, उसके साथ साथ में ये भी लिख रहे हैं ही होपफुली विश्ड फॉर रेन। क्या लिख रहे हैं? He hopefully wished for rain. चलिए moving to the next question and the next question से Lencho had only one hope. एक होप थी, पता है वो होप क्या है? इतनी बार चैप्टर पढ़ लिया है, हाफ ईयरली में, प्री बोर्ड में इतनी बार याद है कि होप क्या थी? गॉड। आंसर इतना सा लिखोगे, सिर्फ ये एक वर्ड लिख के आ गए तो तुम्हें हाफ मार्क्स मिलेगा दो नंबर के क्वेश्चन में। लेकिन अगर तुमने ये एज इट इज लाइन लिख दी, क्या, that Lencho's only hope was help from God, ये पूरा लिखा तो पूरा पूरा नंबर मिलेगा तुम्हें। पूरा पूरा नंबर चाहते हो? हाँ, very well done everyone. I can see कि कमेंट्स में सभी जने यहाँ पे आंसर्स दे रहे हैं। I am really proud of you all. बहुत ही अच्छा, बस कमेंट्स में ही याद कर लो तुम, बाकी परेशानी ही नहीं उठानी है, वापस बार बार नोटबुक ही नहीं उठानी है, हमें यही याद कर लेना है। Next is what had Lencho been doing throughout the morning. पूरे मॉर्निंग उसने क्या किया था, क्या कर रहा था वो? एक डायरेक्शन का क्वेश्चन आता है, आप याद रखना, एक डायरेक्शन के बारे में पूछा जाता है क्वेश्चन कि वो किस डायरेक्शन में देख रहा था, बारिश यानी कि रेन किस डायरेक्शन से होने वाली थी। अब वो किसी तरीके से पूछे, आपको डायरेक्शन से पूछे, आपको पूछे कि बारिश किधर से आने वाली थी, लेंचो वेट किधर करके देख रहा था, ये कुछ भी पूछे आंसर आपका यही है। क्या आंसर है? He had been looking at the clouds In the north east, ये वाला part, throughout the morning, in the north east throughout the morning. तो he had been looking at the clouds in the north east. Answer लिखो, नॉर्थ ईस्ट आंसर लिख दो बस एक बार, ये याद हो जाएगा आपको आंसर, और यही के यही आपका आंसर हो गया करेक्ट। चलो next question, why did the post master decide to answer Lencho's letter to God? अब ये आंसर क्वेश्चन जो है लॉन्ग में भी आता है बेटा, मैं जब भी हमारा लॉन्ग सेशन आएगा उस लॉन्ग वाले में भी करवाऊंगी ये आपको डेफिनेटली, क्योंकि ये शॉर्ट में भी आता है लॉन्ग में भी आता है। शॉर्ट में तो इतना सा लिखना है, लॉन्ग में आपको वो सारी चीजें बतानी है कि उन्होंने कैसे किया था, क्यों किया था, वाई एंड वेयर, ये सारी चीजें आपको वहां पे लिख देनी है, ठीक है। So by doing so he wanted to protect the Lencho's faith in God. Faith था गॉड में, लेंचो का फेथ देखिए, उन्होंने कहा था कि मेरे अंदर भी थोड़ा सा ऐसा फेथ होता तो बहुत अच्छा होता, राइट। वही चीज है, the postmaster decided to answer Lencho's letter to God. So यहां से आप ऐसे भी लिख सकते हैं, so he wanted to protect Lencho's faith in God, that's the reason it is. Okay, moving to the next question. थोड़ा सा दो नंबर वाले में बड़ा क्वेश्चन भी पूछा गया है, थोड़ा बड़ा क्वेश्चन भी पूछा गया है, तो आपको ऐसे बड़े क्वेश्चंस को देख के हताश नहीं होना है। पहली चीज तो डोंट डिसअपॉइंट, है ना। ऐसे ही हम अपसेट हो जाते हैं कि यार क्या क्वेश्चन पूछ लिया है, इतना बड़ा क्या है ही नहीं। मैं कीवर्ड्स यहीं पे लर्न करवाने का आपको प्रॉमिस करी हूं, तो मैं वो प्रॉमिस करके बताऊंगी यहाँ पे। मैंने देखो आठ मिनट में कितने चार से पांच क्वेश्चंस तुम्हें यहाँ लर्न करवा दिए। अगर मैं इतना वादा कर रही हूं तो एंड तक तो सेशन देखना है ताकि सारे क्वेश्चंस हमारे यहाँ पे हो जाए। तो सोचो बीस नंबर तो तुम पूरे पूरे अपने नाम कर रहे हो, और ये बीस नंबर तुम्हारे परसेंटेज में कितना बड़ा हाइक लाग के है, है ना। अगर आप सिक्सटी की प्रिपरेशन पे हो तो बीस नंबर से तुम लोग सेवेंटी तक तो पहुंच ही जाओगे। और फिर भगवान है हमारे साथ में, गॉड भी तो है, है ना, फेथ है हमें भी गॉड में, जैसे लेंचो को था। देखो, what unintended effect was produced by decades of oppression. Oppression वाला चैप्टर कौन सा है, सबसे पहले रिकॉल करो। ऑपरेशन चैप्टर एक में ही आया है और वो कौन सा है, नेल्सन मंडेला। नेल्सन मंडेला वाला चैप्टर आज इस क्लास में बता रही हूं, उसमें से लॉन्ग क्वेश्चंस आएंगे। पेपर लीक समझ लो, कुछ समझ लो, लॉन्ग क्वेश्चन आपका नेल्सन मंडेला में से पक्का आएगा, पक्का पक्का। पांच नंबर का क्वेश्चन करके जाना उसके लिए। नेल्सन मंडेला का कौन सा आ सकता है, वैल्यू ऑफ फ्रीडम वाला पार्ट आ सकता है आपके लिए, करके जाना याद। मैं बाय हार्ट कह रही हूं, अगर आपके पास कल परसों तरसों में कभी भी आपके प्री बोर्ड है, प्री बोर्ड में चेक कर लेना, ये क्वेश्चन आएगा तुम्हारे। चलो याद क्या करना है हमें, the decades of oppression made him a strong person. बस पहले तो हमने इतना सा याद करना है कि इसकी वजह से क्या हुआ, बहुत साल तक ऑपरेशन झेलने की वजह से, यानी शोषण है यहाँ पे, ऑपरेशन ये वाला नहीं है, ओके, कि सर्जरी कर दी ऑपरेशन कर दी। यहाँ ऑपरेशन क्या है, शोषण के लिए है। किसके लिए यूज किया गया है कि लोगों को डोमिनेट करते हैं, इंटिमिडेट करके रखते हैं, उसके लिए यूज किया। एक स्ट्रांग पर्सन बनाया, वो ऑप्रेस्ड हुए तो ऑप्रेस्ड होकर वो स्ट्रांग पर्सन बने।
He set out the goal to liberate, और अपना गोल उन्होंने क्या बनाया, लिबरेट होने का। हम तो क्या करते हैं, हमने देख लिया कि हमारे घर पे जैसे स्टूडेंट्स कहते हैं, क्या कहते हैं कि मैम हमारे पास में सुख सुविधाएं नहीं है, मैम हमारे पास में रिसोर्सेज नहीं है, मैम हमारे घर पे पूरे टाइम लाइट नहीं है, ये वो जो भी है, मैम हमारे पास में इंटरनेट कनेक्शन लिमिटेड है, पूरे दिन वाईफाई नहीं है, ये फलाना ढिमकाना। अरे क्या करोगे, जब जब है उसका तो यूज कर नहीं रहे हो, जितना है उसका तो यूज करो तुम लोग। तो वैसे ही उन्होंने भी इस तरीके से ऑप्रेस होने के बाद में भी गोल क्या बनाया, लिबरेट होने का। तुम्हारा गोल क्या होना है, एडुकेट होने का। तुम्हारा गोल क्या है, सक्सेस होने का। बस यही याद रखो। The people of South Africa from continuing bondage of poverty. क्या है पावर्टी, यहाँ पे थर्ड पॉइंट स्टार्ट होता है, deprivation, suffering and other discrimination, ये पूरा थर्ड पॉइंट है। So he decided to have freedom and justice for all, not for himself only, खुद के लिए नहीं किया, फॉर ऑल, एवरीबडी, सबके लिए उन्होंने ये किया था। चलिए, what pained Nelson Mandela on becoming the president of South Africa. जब वो साउथ अफ्रीका के प्रेसिडेंट बने उसके बावजूद भी उनको कुछ दुख था, उनका दर्द उनको पता था कि क्या चीज उन्होंने पेन किया है, वहां पे उन्होंने सफर किया है, उस चीज के बारे में यहाँ पूछा गया है। ठीक है, अगर यहाँ पे आप कमेंट सेक्शन से डिस्ट्रैक्ट हो रहे हो, इफ जैसे कि मैं तो इग्नोर कर रही हूं, अगर आप कमेंट सेक्शन से डिस्ट्रैक्ट हो रहे हो स्टूडेंट्स, मैं सिर्फ इतना सा कहूंगी कमेंट्स मत लिखो, चलो अपना फोन हॉरिजॉन्टल मोड पे रख दो। फोन को हॉरिजॉन्टल मोड पे मतलब इस तरीके से रख देना है आपको, एयरफोन्स प्लग इन कर लो, है ना, अपने आप कमेंट्स चले जाएंगे। नोटबुक पेन लेकर के बैठ जाइए, नोटबुक पेन में लिख लीजिए। मैं एक मिनट रुक जाती हूँ सो दैट आप फटाफट से ये काम कर लीजिए। नोटबुक पेन ले लीजिए अपने पास में, फोन को हॉरिजॉन्टल मोड पे रख दीजिए एंड कमेंट सेक्शन अपने आप से चला जाएगा और वहां आंसर लिख दीजिए, वहां कीवर्ड्स लिख लीजिए। मैं आपको मान जाऊंगी कि चलो बच्चा मेहनत कर रहा, इतनी मेहनत भी कर लेगा बच्चा, बहुत है मेरे लिए। और अभी तक अगर आपने शेयर नहीं किया है, लाइक नहीं किया है, जल्दी से लाइक और शेयर कर दीजिए। It means a lot for me. अगर मैं तुम्हारे लिए इतना एनालिसिस करके, तुम्हारे लिए इतना एफर्ट्स लेकर के यहाँ आ रही हूँ, यहाँ तुम्हें पढ़ा रही हूँ, तुम्हें कीवर्ड्स बता रही हूँ, अपना गला खराब कर रही हूँ कंटिन्यूअसली, आपको पता है जो मेरे पुराने स्टूडेंट्स हैं उनको अच्छे से पता है, सैटरडे को तो मेरे को सांस लेने तक का टाइम नहीं होता, मेरी तीन बजे से कंटिन्यूअस क्लास होती है। रिमेंबर दैट। फिर भी अगर मैं आपके लिए यहाँ पे आ रही हूँ, मेरे एफर्ट्स को छोड़ो, तुम अपने एफर्ट्स लगाओ, अपने एफर्ट्स लगाओ। मैं एफर्ट, अगर अकेला बच्चा भी यहाँ होगा उसके लिए भी एफर्ट लगाऊंगी, लेकिन तुम देखो कि अगर यहाँ पे सात सौ की वॉचिंग चल रही है राइट नाउ, सेवन हंड्रेड की वॉचिंग चल रही है, उन सेवन हंड्रेड में से तुम क्या कर रहे हो खुद के लिए।
बस इतना बहुत है। That are you ready to become that topper. क्या तुम भी वो चाहते हो कि हाँ सब जने, क्योंकि इंग्लिश सब्जेक्ट ऐसा है कि हर कोई वहां पे नजर डालता है और बोलता है अरे वाह इंग्लिश में तुम्हारे इतने अच्छे बने। भाई मैथ्स में भी अच्छे बने, साइंस में भी अच्छे बने, लेकिन उनको प्राउड ज्यादा कब होता है, अरे वाह इंग्लिश में अच्छे नंबर लेके आए। तुम देख लेना जिस दिन तुम्हारे इंग्लिश में नंबर अच्छा है बाकी सब्जेक्ट से या नाइंटी प्लस भी आ गए ना, एक ना एक बंदा तुम्हें लाइफ में जरूर से बोल देगा। इवन आप जब अपना ये मार्कशीट लेकर के जॉब इंटरव्यू के लिए भी जाओगे ना, so they will say oh wow you are good at English, है ना। ये इंग्लिश कहां कहां काम आती है ना वो तुम्हें तब भी पता चलेगा। चलिए 700 वाचिंग क्रॉस हो चुकी है। I really wish आज की हजार क्रॉस हो जाए बस मेरा। मैंने अभी तक हजार का टारगेट क्रॉस नहीं किया है। तुम्हारा साथ रहा, तुम्हारा शेयर बना रहा, तुम्हारा लाइक बना रहा तो ये हजार क्रॉस हो जाएगा। I wish so. चलो let's get started again. यहाँ पे नेल्सन मंडेला वाला, ही वाज सैड। अब देखो ये पेन्ड, पेन्ड वर्ड के लिए हमने क्या लिखा है, sad for not being able to thank those African patriots who had fought for independence, जिन्होंने इंडिपेंडेंस के लिए, इंडिपेंडेंस के लिए मतलब स्वतंत्रता के लिए जिन्होंने लड़ाई की थी और उनको वो thank नहीं बोल पाए, इसलिए वो उस दिन क्या फील कर रहे थे, ही वाज फीलिंग सैड। ये एज इट इज लाइन तुमको याद करनी है। Then and sacrifice their lives for it, this pained him. इस वजह से उनको क्या हुआ था, बहुत ज्यादा पेन हुआ था, उनको दर्द फील हो रहा था। दर्द यहाँ पे एक्चुअली दर्द नहीं है, दर्द यहाँ पे सैडनेस को डिनोट कर रहा है। दर्द क्या बता रहा है कि किस वजह से वो वहां पे अपसेट से फील कर रहे थे, ठीक है। सो ये सैक्रिफाइसेस के लिए यहाँ पे आपको लाइन लिखनी है। Then why is tenth May 1994, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, वेरी इंपॉर्टेंट। इवन मैंने जो वन शॉट बनाया है उस वन शॉट में भी देख लो। आज मेरे को याद है एक बच्चे ने मुझे लास्ट क्लास में बोला था कि मैम वन शॉट आपकी क्लास का देखा था, उससे पहले नेल्सन मंडेला वाला चैप्टर मुझे बिल्कुल समझ में नहीं आता था, सबसे ज्यादा टफ चैप्टर वही लगता था। और नेल्सन मंडेला का वन शॉट आपका देखा, आपने पॉइंट टू पॉइंट सारी चीजें बताई, मैंने बस वही याद किया और मुझे याद हो गया। तो वही आपको कॉन्फिडेंस मेंटेन करके रखना है बेटा। बहुत सारी जगह बहुत सारी चीजें अवेलेबल है, आपको जो समझ आ रही है और आपके लिए जो वर्क कर रहा है ना वो काम का है, बस दैट्स इट। सो टेंथ में 1994 क्या है, क्यों इंपॉर्टेंट है साउथ अफ्रीका के लिए, तीन चार चीजें हैं याद रख लो। सबसे पहले टेंथ में 1994 क्यों है इंपॉर्टेंट, फर्स्ट तो क्या हो गया था, डेमोक्रेटिक नॉन रेशियल गवर्नमेंट। यहाँ पे पहला पहला पॉइंट क्या था, क्योंकि इसी दिन इसी दिन first democratic non racial government बना था साउथ अफ्रीका, फर्स्ट वाला पार्ट यहाँ पे। Then elections were held on this day, ठीक है। This country Nelson Mandela became the first black president. Second point यहाँ पे आपको ये याद रखना है, क्योंकि दो नंबर के क्वेश्चन में दो पॉइंट मोर देन इनफ है। दो नंबर के क्वेश्चन में वो सारे दस पॉइंट मत लिख के आ जाना कि ऊपर वहां पे वी फॉर्म के अंदर क्या हुआ था, जेट्स ने परफॉर्म किया था, वहां पे बहुत सारे अलग अलग लोग आए थे, ट्विन जो टू एंथम्स है वो हुए, वो नहीं लिखना, क्योंकि दो नंबर का क्वेश्चन है। कितने नंबर का है? टू मार्क्स का है। तो दस लाइनें लिख के मत आ जाना, अपने समय का सही यूटिलाइजेशन करो, टाइम को देखो, नंबर्स को देखो, वर्ड लिमिट को देखो, बस उतना कर लेना। Moving to the next question, and the next question says where did the ceremonies take place? Short question आ जाएगा, इतना सा पूछा जा सकता है। यहाँ पे मैंने दो क्वेश्चन साथ में लिए, लेकिन तुमसे पूछा जाए कि कहाँ सेरेमनी हुई थी, आपको पता है यूनियन बिल्डिंग प्रिटोरिया, इतना पता है, लेकिन लिखोगे कैसे? इतना सा लिख के आ जाओगे दो words, no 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 no, present your answer. हमेशा आंसर को कैसे प्रेजेंट करना है, किस तरीके से लिखना है, वो सीखना है। So the ceremonies of the inauguration, आपने यहाँ पे एक वर्ड एक्स्ट्रा लिखा लाइन लंबी करने के लिए, आप सीधा सीधा लिख देते द सेरेमनीज, नहीं द सेरेमनीज, किसकी सेरेमनी हुई थी? इनॉग्रेशन सेरेमनी। किसकी इनॉग्रेशन सेरेमनी थी आपको पता है, अभी लास्टली हमने बात किया है, ठीक है। Of the new government took place at the lovely sandstone amphitheater. कितनी बड़ी लाइन लिखी है, आंसर तो ये रहा union building in Pretoria. Answer हमारा ये रहा। प्रेजेंट कैसे किया है देख लो कि हमने पूरे एडजेक्टिव्स यूज किए हैं कि बहुत ही लवली सैंडस्टोन बिल्डिंग थी और एम्पीथिएटर था, कहां था? प्रिटोरिया में। The same place what had been for decades, the same place had remained the seat of white supremacy for decades. यहां पे डिकेड्स से, सदियों से यहां पे किसकी सुप्रीमेसी रही थी? व्हाइट्स की रही थी। Moving to the next question, for how long had the seagull been alone? कितने टाइम तक रहा था? फॉर 24 आवर्स। दो नंबर के क्वेश्चन में तुम्हें दो वर्ड लिखने हैं, 24 आवर्स। आया हुआ क्वेश्चन है, दो नंबर का क्वेश्चन था और दो नंबर के क्वेश्चन में पूछ लिया कितने टाइम तक सीगल अकेला रहा, पूरा एक दिन के लिए रहा, फॉर 24 आवर्स। लिखा कैसे? The seagull had been alone for 24 hours. Moving to the next question, मैं यहाँ पे कोई कमेंट नहीं इसीलिए देख रही हूं बिकॉज मैं नहीं चाहती कि कोई बच्चा बाद में भी इस सेशन को देखे तो वो सोचे कि मैम ज्यादा कमेंट्स पढ़ रहे थे या इंटरैक्टिव ज्यादा थी। यहाँ फुल्ली डेडिकेटेड है तुम्हारे लिए क्लास, अभी के अभी लर्न करो बस, दैट्स इट। ये चाहती हूं मैं आई, मैं बोली, मैंने पढ़ाया, मैंने समझाया, मैंने तुम्हें समझा और तुमने मुझे समझा, बस इतनी बात बहुत है। यहाँ पे हर सेशन में जरूरी नहीं है कि हम बात करें, हमारा बात करने से ज्यादा अभी पढ़ना जरूरी है। बाद में खूब बातें करेंगे, इंस्टा इंस्टा पे मिलेंगे और एंजॉय करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। अभी पढ़ लो, अभी याद कर लो। क्या है, why was the seagull afraid to fly? क्यों था? Because he felt that his wings could not support him. ये तो हमें भी पता है दैट उसको क्या डर था कि उसके विंग्स उसको सपोर्ट नहीं करेंगे। इसे सेंटेंस को लिखना है that he was afraid to fly because he felt that his wings could not support him. To the next question it says he stood at the edge of the ledge on one leg and closed his eyes. Why? इस तरीके की हरकत क्यों करता है वो, ऐसे करके क्यों खड़ा हो जाता है और वो क्या अट्रैक्ट करना चाहता है? So he wanted to get the attention of his family because उसकी फैमिली उसे छोड़ करके कहाँ चली गई थी? प्लेट्यू की तरफ चली गई थी and he was alone there. और ऐसा क्यों किया था? Because they wanted him to believe in himself, to make him fly. इसीलिए उसकी फैमिली उसे वहां से छोड़ के वहां चली गई, सो दैट ये भी उड़ने की कोशिश करे और दूसरे प्लेट्यू पे आए। बट ये तो यहाँ पे अटेंशन गेनर बन गया था। Okay, moving to the next part. What sight maddened the young seagull? क्या साइट? साइट ऑफ फूड। उसने क्या देखा जिससे वो पागल हो गया? And at last what he did, he started flying. वो क्या चीज थी? खाना देख के, खाना देख के वो पागल हो गया और उसने क्या कर दिया? उसने फ्लाई करना स्टार्ट कर दिया। Why was the pilot happy? What was the reason? किसका है? ब्लैक एयरप्लेन चैप्टर का ही आपका है कि why was the pilot happy? क्यों था हैप्पी? दो रीजन बताने हैं भाई, दो नंबर का क्वेश्चन है, दो रीजन से ज्यादा कभी नहीं। चाहे दिया है दो रीजन नहीं देना है, चाहे कुछ भी नहीं। जहां भी दो नंबर का क्वेश्चन है दो पॉइंट से ज्यादा नहीं लिखो, बस बहुत है, इससे ज्यादा तुम्हें वो नंबर नहीं देंगे, मैं कह रही हूं। दो नंबर के क्वेश्चन में वो तुम्हें पांच नंबर नहीं दे सकते हैं। ओके, देखो क्या लिखा है, he was happy. The pilot was happy because he was flying up above the sleeping countryside. पहली चीज, एंड दूसरी he was going to, uh, to be with his family. पहला एंड दूसरा he was happy. अब पहली बात तो तुम्हें याद रह जाएगी क्योंकि उसको अपनी फैमिली से मिलने जाना था and he wanted to have a good American breakfast. Remember that वो उन्होंने क्या कहा था कि मैं एक अच्छा सा अमेरिकन ब्रेकफास्ट करना चाहता हूं अपनी फैमिली के साथ। ये याद रह गया। दूसरा याद रखना है sleeping countryside. Moving to the next question. बेटा यहाँ पे आ, मैं रिक्वेस्ट करूंगी, व्यूअर्स कम क्यों हो रहे हैं I really don't know, but आप शेयर करते रहिएगा इस सेशन को। जितना शेयर करेंगे, जितना लाइक करेंगे, देखो लाइक से बहुत डिफरेंस आता है, जितना लाइक करेंगे उतना यूट्यूब भी समझेगा कि बच्चों को पसंद आ रही है क्लास, आपको सच्ची में बाय हार्ट पसंद आ रही है, मेरे एफर्ट्स अच्छे लग रहे हैं, तो आपको ये काम करना होगा, है ना, मेरे लिए ही करना होगा, बट करना तो होगा आपको ये काम। तो please share with everyone and make them realise कि तुम अभी तक कितने अच्छे से पढ़े हो और उसका रिजल्ट क्यों आया है उनको भी पता होना चाहिए। तो what was the advice of the Paris control? Paris control ने क्या एडवाइस दिया? टू टर्न 12 डिग्रीज वेस्ट। क्या था उनका एडवाइस? कि 12 डिग्री घूम जाइए आप। Why did the pilot fly straight into the storm instead of returning to Paris? He can see, he can see that there are dark clouds there. उसे पता था कि यहाँ से स्टॉर्म आ रहा है और यहाँ पे डार्क क्लाउड्स है, फिर भी वो वहां क्यों गया? फिर भी क्यों गया था? Because he wanted to get home. Because he wanted to get home. क्या इतना सा क्वेश्चन का आंसर नहीं याद हो सकता कि उसे घर जाना था, मुझे घर जाना है, he wanted to go home. बस इतना सा याद कर लो, तुम्हारे दो दो नंबर करके कितना सागर भर जाएगा और ये सागर तुम्हारे को पार कर देगा बेटा। सभी समझो, इस, इस बहुत बड़े इंपॉर्टेंस बात को समझो कि जब हम छोटी-छोटी चीजों को कर लेते हैं ना, तब भी वो एक बड़ा सागर बन जाता है, है ना। कभी आपने पिगी बैंक में रुपए इकट्ठे किए हैं? पिगी बैंक में करते हैं ना, एक का सिक्का डाला, दो का सिक्का डाला, दादी ने दे दिया, दादा ने दे दिया, मम्मा ने दे दिया, और फिर एक टाइम पे वो इतना भारी हो जाता है और हमें पता नहीं चलता है। ये वही एक एक का जो सिक्का है ना, ये समझ लो ये दो दो नंबर है। यही दो दो नंबर तुम इकट्ठा कर लो, तुम्हारा जो वेटेज है ना एग्जाम में, उसके आंसर से ही बन जाएगा। इस, इन सब छोटे छोटे क्वेश्चन से भी लॉन्ग क्वेश्चन कर लोगे तुम।
ये जो सारे छोटे छोटे क्वेश्चंस हैं उनसे लॉन्ग क्वेश्चन पक्का कर लोगे तुम, ये मैं तुम्हें कह सकती हूँ, बट ये सारे शॉर्ट क्वेश्चंस बाय हार्ट हो जाएंगे तो ओके। चलो नेक्स्ट क्या है, पायलट क्यों करता है, wanted to get home. Next, why could the woman in the control room not help the pilot of Dakota? Dakota क्या है? एयरप्लेन का नाम है। डकोटा क्या है बेटा, अगर पूछ ले क्वेश्चन, एयरप्लेन का नाम है डकोटा। चलो, so the when the pilot of the Dakota plane asked the woman in the control centre about the black airplane, किसके बारे में पूछा था और उसने किसका मना किया था, तो उनको पूछा था ब्लैक एयरप्लेन का एंड उसके पायलट का, because the pilot wants to thank the other pilot, तो इसीलिए पूछा। She could not help him, उसने मना कर दिया। And she said that she had seen no other plane flying that night on the radar, कि उस दिन रडार पे कोई दूसरा पायलट तो था ही नहीं, कोई प्लेन था ही नहीं, तो प्लेन नहीं था तो थैंक यू किसे बोलोगे। Then next chapter, next chapter कौन सा, from the diary of Anne Frank, Anne Frank वाला चैप्टर क्या आता है, who became Anne's friend and what was the friend's name, कौन बना है एन का फ्रैंक और सॉरी uh, एन का फ्रेंड और फ्रेंड का नाम क्या था। दो नंबर की क्वेश्चन में दो क्वेश्चन पूछ लिए। एन का diary became her friend and her name was Kitty, that's it. Answer को प्रेजेंट करना सीख लो, एज इट इज कैसे लिखना होता है वो सीख लो, कैसे आपको क्वेश्चन पूछा है कैसे आंसर लिखना है, ऐसे ही आएगा आपके क्वेश्चंस। ये दो दो नंबर बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। एक टाइम पे तुम्हें रियलाइज होगा कि मैम ने बोला बहुत था हमें कि बेटा दो नंबर कर लो, दो नंबर कर लो, दो नंबर कर लो, लेकिन हमने नहीं किया। Which subject did Anne find difficult, कौन सा उसका सब्जेक्ट अच्छा नहीं था, मैथमेटिक्स, बस आपने लिख दिया Anne found mathematics difficult. According to Anne what has more patience than people, very important question, very very important question. इस पे लॉन्ग क्वेश्चन भी आएगा, नेल्सन मंडेला में लॉन्ग क्वेश्चन आ सकता है, इसमें से यहां से लॉन्ग क्वेश्चन आ सकता है तुम्हारा। So according to Anne paper has become, आपको लिखना तो सिर्फ एक वर्ड है, एक वर्ड के दो नंबर, क्या चाहोगे, एग्जामिनर की जान लेना चाहोगे, एक वर्ड लिखना है सिर्फ तुम्हें पेपर, लेकिन वो लिखना कहाँ है ये जगह आपको नंबर दिलाएगी। So according to Anne paper has more patience than people, ये एक वर्ड है, सिर्फ एक वर्ड है, उसके अलावा बाकी सारा आपको क्वेश्चन में दिया। What does Anne write in her first essay? किसके बारे में था फर्स्ट एसे? रिकॉल करो। पहला एसे क्या था? अ चैटर बॉक्स। दूसरा एसे क्या था? इनकॉरिगेबल वाला। तीसरा एसे एसे क्या था? Quack quack quack, remember that. तो ये तीनों एसे के नाम याद होने चाहिए आपको, तीनों एसे के नाम याद होने चाहिए। पहला क्या है? The first essay titled a chatter box. Anne wanted to come up with convincing arguments. क्या बताती है? सबसे पहले वो इसमें बताती है that it's not her fault, मेरी गलती नहीं है इसके अंदर। My mother also speaks like this, मेरी मम्मा भी इसी तरीके से बात करती है। So it's a generation to generation thing, यानी कि ये मेरी गलती नहीं है, ये मुझे वंशानुगति मिला है कि मैं इतनी बातें करती हूँ।
She wrote 3 pages and argued that talking was a student's trait. उसने इसके अंदर 3 पेज लिखे थे और क्या बोला कि बात करना तो स्टूडेंट का एक तरीके का गुण है, and would do her best to keep it under control, और साथ ही साथ में मैं इसे कंट्रोल करने की भी पूरी कोशिश करूंगी। Then, uh, okay, how did Sen help Anne Frank in writing the third essay? Third essay का नाम क्या था? क्वैक क्वैक क्वैक, है ना, याद रखना वो वाला नाम। सो, अगर हम बात करते हैं यहाँ पे, सॉरी स्पेलिंग मिस्टेक हो गया। Sen was Anne's close friend and got at poetry. वो कहाँ किस पे अच्छे थी? वो पोएट्री बहुत अच्छी लगती थी। She helped Anne write the third essay in verse. Free verse वगैरह पता है ना, हम पोएम पढ़ते हैं तो हम पढ़ते हैं तो क्या होता है, एक तो होता है फ्री वर्स होता है, एक होता है राइमिंग स्कीम में लिखना। तो यहाँ पे वो किस में लिखते हैं? वर्स में। It turn out to be a good poem, और ये पोएम बहुत अच्छी हो जाती है। एंड इवन द टीचर, कौन teacher? Mister Keesing took it in the right way, और वो इस जोक की तरह लेता है, वो उनको एक अम्यूजमेंट एंटरटेनिंग लगता है, वो ज्यादा इसको, आ, गलत वे में नहीं लेते। Moving to the next question, oh, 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 very important chapter, Glimpses of India. बहुत बहुत important chapter है। अभी तक आप में जितने लोग present हैं उन्होंने कुछ भी नहीं पढ़ा है। Glimpses of India करके चले जाना बच्चा, Glimpses of India करके चले जाना, इसी में से कुछ क्वेश्चंस आ जाएंगे तुम्हारे, कम से कम उतने नंबर, मतलब मैं मिनिमम बेयर मिनिमम की बात कर रही हूँ। अगर तुम्हारा टारगेट ही सिर्फ पास होना है तो ग्लिम्सेस ऑफ इंडिया वाला चैप्टर करके जाना, बस मैं इतना कहूंगी। लेकिन जिन्हें अपना टारगेट ही हाई रखा है कि नहीं 95 प्लस मार्क्स लाने हैं मैम, हम सब कुछ कर लेंगे, हमें बस आप बताओ कि क्या क्या करना है, तो ये पूरा पूरा सेशन तुम्हारे लिए डेडिकेटेड है, ठीक है। तो when did baker came daily, कब आते थे? ही केम डेली ट्वाइस, दो बार आते थे। पहला कब आते थे? इन द मॉर्निंग, जब ही set out for his selling, and the other time after selling was the bread. Okay, after selling and in the morning, दो time and that's it. What did the author and the other children do to look into the baker's basket? क्या करते थे वो? क्या करते थे वो? पीप करके देखते थे। पीप करके देखना मतलब झांक के देखना। So they would climb a bench or the parapet to look into the baker's. इतनी सी लाइन है। क्या करते थे वो? वो छोटी सी जगह पे एकदम उछल करके चढ़ जाते थे, क्लाइंब करते थे। वो एक पैरापेट है। पैरापेट क्या होता है? देखो ये जैसे सीधी सीधी सी सड़क है, ठीक है, और सीधी सड़क पे थोड़ा सा ऊपर ऐसे उठा हुआ है, इसे पैरापेट कहा जाता है कि थोड़ा सा ऊपर उठा हुआ, यहाँ पे ये बच्चे खड़े हो जाते हैं। And Jasmine, Suhana, Kanika, Sharda, Muskan, Tayyuba, Renu, Mohit Mishra, Siddharth, Fatima. Oh wow, Fatima Naz ने बोला 92 out of 100. Wow, I am proud of you. Long questions कैसे याद करें? थोड़ा सा वेट कर लो, थोड़ा सा मंडे तक वेट कर लो, सब पता चल जाएगा। Good evening, good evening everyone. Moving to the next question. What is kabai? Kabai क्या था? Kabai was a type of a frock which was made of a single piece of cloth and it was worn by, पूछा जाता था, and worn by bakers.
By bakers of Goa. कौन पहनते थे कबाई? कबाई कौन पहनते थे? It was worn by bakers of Goa. Ma'am मैं इंग्लिश को लेकर बहुत परेशान हूं, कुछ बताइए। रेनू मोहित मिश्रा, सबसे पहले तो आपको इंग्लिश परेशान नहीं करनी चाहिए। क्यों परेशान कर रही है? जैसे हिंदी है वैसे इंग्लिश है। पहली बात, अगर आपने छोटे छोटे से स्टेप्स लेकर के पढ़ाई कर ली तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। आप सीधा क्वेश्चंस करने बैठोगे नहीं आएगा। पहले छोटे स्टेप्स लो कि हमने पहले ही छोटा एमसीक्यू फॉर्म करके देखा, फिर पहले सबसे पहले तो ना समरी देख लो, सारे चैप्टर्स की समरी पढ़ी है मेरे प्लेलिस्ट में, इसी चैनल के प्लेलिस्ट में सारे चैप्टर्स की पढ़ी है ऑलमोस्ट। वहां पे जाके समझो कि क्या है चैप्टर, किसके बारे में बताया गया चैप्टर में, फिर एमसीक्यूज करो उसके, फिर ये दो दो नंबर वाले कर लो, इतना करो, फिर थोड़ा बहुत ग्रामर पढ़ लो और परेशान मत हो। परेशान होने से कोई सोल्यूशन नहीं निकलेगा, किसी बात का सोल्यूशन रोना नहीं है और परेशान होना नहीं है। एक टाइम पे जब आप परेशान होकर के थक जाओगे, क्या बोलोगे, मेरे से नहीं हो रहा है। इससे बेटर है परेशान मत हो और अपने दिमाग को बोलो कि मैं कर लूंगी, थोड़ा थोड़ा करके कर लूंगी, बस ये सब करो। ओके, बिल्कुल जियोन जिसने भी लिखा है, ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने खुद ने आज बनाए हैं आपके लिए, सो that आपको पता चले कि कैसे क्वेश्चंस आते हैं, कौन कौन से टू टू मार्क्स के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ओके, चलो चलो, I can see now, very well done. Grammar is not difficult Santosh, आप थोड़ा शायद लेट बने हैं हमारे साथ में, आपको हमारे साथ में शुरुआत से होना चाहिए था। ग्रामर की क्लासेस इतनी ली है मैंने कि आपको क्या ही बताया। अब चलो एक बार मेरा नाम ले लो, अरविंद मैम आपकी वजह से मेरा हाफ ईयरली का एग्जाम में बहुत अच्छा नंबर आया, thank you so much, thank you, that means a lot. आज मुझे एक और स्टूडेंट ने भी बोला था एंड दैट्स मतलब मेरे को ओवरवेलमिंग हुआ। कल भी एक स्टूडेंट ने मुझे बोला था, तो मुझे लगा मैंने लाइफ में मैंने जो डिग्रीज ली हैं, जो मैं पढ़ा रही हूँ, जो मैं कर रही हूँ, बस बस सेटिस्फैक्शन है, इससे ज्यादा अब कुछ नहीं चाहिए, कल मौत आ जाए तो ठीक है, ऐसा वाला लगा। थैंक यू सो मच। अगर आप वापस आके भी बताते हैं हमें कि मैम आपकी वजह से ये ये अच्छा हुआ है, थैंक यू सो मच। उसमें देखो 50% मेरा है, 50% तुम्हारा है, क्योंकि तुमने सेल्फ स्टडीज किया है, तुमने उस चीज को रिवाइज किया, रिकॉल किया। हम आते हैं पढ़ाते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं पढ़ते हैं, लेकिन तुम पढ़ते हो, तुम रिकॉल करते हो, उस बात पे ही तो बात बनती है। तुमने आंसर्स लिखे, तुमने ग्रामेटिकल मिस्टेक्स नहीं की, तुमने क्वेश्चन को एग्जामिनेशन हॉल में अच्छे से समझा, ये सारी बातें होती है। ठीक है, चलो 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 आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे। अच्छा, कुर्ग कहाँ सिचुएटेड है? तो कुर्ग है in the midway between Mysore and the coastal town of Mangalore. दो वर्ड याद करना है, दो बार एम आएगा, मैसूर एंड मैंगलोर, यहाँ पे आपको जाना है, लेकिन अभी नहीं, क्लास टेंथ के बाद में। ओके, ओवरऑल सबने शेयर करना है ये क्लास को, बार बार कह रही हूँ, बार बार इसलिए रिक्वेस्ट कर रही हूँ क्योंकि इतने व्यूअर्स हमारे डेली क्लासेस में रहते हैं। अब तो ये ब्रह्मास्त्र टू एक्स है बेटा, टू एक्स है तो दो गुना व्यूअर्स आने चाहिए थे। आपके दोस्तों को आपको लाना चाहिए था, आपको बोलना चाहिए था कि देख ये क्वेश्चंस कर ले, थंबनेल देख तू, थंबनेल में बता रहे हैं, यहाँ लर्न करवाती है मैम, यहाँ लर्न करवा देती है ma'am. What is so similar between the Kuravas and Arabs, इन दोनों के बीच में क्या सिमिलर था? कुरावस क्या होता है सिंपली अगर हम बात करें तो कुर्ग के लोगों को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? पीपल ऑफ कुर्ग के लिए यूज किया जाता है ये वर्ड। क्या लिखा है यहाँ पे? The long black coat with an embroidered waist belt is so similar. उनकी जो ड्रेस है, उनका जो अटायर है, उनका जो अपीयरेंस है, उसके बारे में बात की है, ये दोनों में सिमिलर होता है। Coorgis are hospital hospitable by nature, इसको एक्सप्लेन करना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हॉस्पिटेबल वर्ड पे कुर्ग से रिलेटेड यही क्वेश्चन पूछा जाता है, आज तक पूछा गया है, फिर आगे भी पूछा जाएगा। Coorgis are proud race of martial man and beautiful women, they are very hospitable, मतलब कि अरे आप आओ, आदर सत्कार करेंगे हम तुम्हारा, like that. And entertain their guest by relating stories, और बहुत सारी स्टोरीज सुनाते हैं ब्रेवरी के ऊपर, करेज के ऊपर, कि कैसे उनके जो बड़े भाई है या फिर उनके जो फादर है उन्होंने लड़ाई करी थी और उनके वॉर्स के बारे में सब चीजें बताते हैं। Describe the natural beauty of Coorg, मतलब कुर्ग में से यही क्वेश्चन आएगा, आपको बता देती हूँ। कुर्ग इज सिचुएटेड कहाँ पे? Midway between Mysore and the coastal town of Mangalore in Karnataka. इसे याद करने की जरूरत है नहीं, दो मिनट पहले मैंने तुम्हें ये याद कराया, सिर्फ दो मिनट पहले तुम्हें मैंने ये याद करवाया है और अब फिर से याद कर लो इस चीज को, ठीक है। Then it is beautiful region of rolling hills and lush green forest. क्या दिखाई देता है आपको यहाँ पे? क्या है? हिल्स है बहुत बड़ी बड़ी सी, एंड साथ ही साथ में लश ग्रीन रेन फॉरेस्ट है। It is obviously famous for किसके लिए? कॉफी के लिए, स्पाइसेस के लिए और वाइल्ड लाइफ के लिए। तीन वर्ड आपको याद रखने हैं बस आता है। How long does the second flush और स्प्राउटिंग पीरियड लास्ट? ये क्या होता है? ये क्वेश्चन ऐसा है जो मेरिट बेस्ड होता है, ये क्वेश्चन कोई नहीं कर पाएगा, लेकिन मेरिट बनाएगा ये क्वेश्चन, मेरिट बनाने वाला क्वेश्चन है ये, मेरिट बनाने वाला क्वेश्चन। अगर तुम्हें बाकी सबसे ज्यादा पढ़ाई करनी है, अगर तुम चाहते हो कि हमारे बाकी सबसे ज्यादा नंबर आए, ये वाला क्वेश्चन कर लो। There are two flushes और sprouting periods. The second sprouting period last from May to July. कब आता है सेकंड वाला पूछा गया है, तो कहां कब से कब आता है? मई टू जुलाई आता है। अच्छा, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है यहाँ पे एक बार, ये रहा the best season for tea production. Rajveer और प्रांजुल कहाँ जाते हैं? आसाम में जाते हैं इन स्प्राउटिंग सीजन, जब स्प्राउटिंग हो रहा होता है तब। And the season last from May to July, कब से कब? मई से जुलाई तक होता है। The best tea is produced during this season, इसी वक्त क्या होता है? बेस्ट टी होता है। चलो This is a question from our chapter Mijbil the Otter. कौन सा चैप्टर है? मिजबिल द ऑटर चैप्टर है। आपस में बातें बिल्कुल नहीं करेंगे। जैसे हम लोग ऑफलाइन क्लास लेते हैं ना, तो ऑफलाइन क्लासेस में मैम बोलती ना, मैं बोर्ड पे लिखूंगी तो पीछे से कोई भी बातें नहीं करेगा, है ना, इधर उधर झाका झाकी नहीं करेगा, आपस में बातें नहीं करेगा। So similarly don't talk to each other. यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ डेडिकेटेड होकर पढ़ लो बेटा लोग, सिर्फ और सिर्फ पढ़ लो। ये पढ़ने से ही तुम्हारी नैया पार हो जाएगी। ये वाले क्वेश्चंस अगेन एंड अगेन कर लेना आप, ओके। चलो, सो क्या क्वेश्चन है? Why did the author book a flight to Paris instead of going directly to London? About Mijbil. तो मिज को ले जाना ब्रिटिश एयरवेज ने मना कर दिया। ब्रिटिश एयरवेज अलाउ ही नहीं करता है कि आप एनिमल्स को उनके एयरवेज में लेके जा सकते हो, इसलिए उन्होंने किया था। So he did not book a flight to London as the British airline would not fly any animal. यही चीज हिंदी में बोलते हैं, यही चीज हमें इंग्लिश में लिखनी है। शेयर कर देना है सबको, है ना, जल्दी से जल्दी से शेयर कर देना है सबको। लॉन्ग क्वेश्चंस कराएंगे। मैंने यहाँ पे देखा है बहुत सारे छोटे बच्चे बड़े बड़े क्वेश्चंस के लिए बात कर रहे हैं। बेटा एक बात समझ में नहीं आती, जो परोसा जाता है उसे वो उस वक्त खाना नहीं होता है। मतलब तुम्हें आज हमने अगर हमारे यहाँ की चक्की की सब्जी बहुत फेवरेट है, है ना, मतलब बहुत ही ज्यादा फेमस है, हमने तुम्हें चक्की की सब्जी खिलाई आज, तो तुम कह रहे हो अरे यार मिर्ची बड़ा लाना चाहिए था, यार मिर्ची बड़ा खाने का मन है। पहले शॉर्ट कर लो, लॉन्ग भी आएंगे, इन्हें तो लर्न कर लो पहले, इन्हें लर्न कर लीजिए प्लीज, ओके। आगे बढ़ते हैं। She was the queen of her kind. Explain the reason behind admiration for the air hostess. ये लाइन बोली गई थी एयर हॉस्टेस के लिए कि वो अपने ही अलग टाइप की क्वीन थी और वो बहुत ही काइंड पर्सन थी। So the air hostess whom the narration called for assistance suggested to him that she could that he could keep Mijbil on his knee and during the flight so as to comfort him. तो ये बात किसने बोली थी? ये बात बोली थी इन्होंने, एयर हॉस्टेस ने, that you can keep Mijbil on your knees, कि आप अपने नीज पे बिठा करके रख सकते हैं। Moving next, give an example from the text to show that Mijbil is an intelligent animal. ये आपके पैसेज में आया हुआ क्वेश्चन है। पैसेज दे दिया गया था और पैसेज दे के पूछ लिया कि मिजबिल एक इंटेलिजेंट एनिमल है, ये बताओ आप। और ये क्वेश्चन तुम्हारे लिए एग्जाम में भी आ सकता है कि मिजबिल कैसे इंपॉर्टेंट था, मतलब सॉरी वो कैसे इतना इंटेलिजेंट था, विटी था, काइंड ऑफ उसने एक इन्वेंशन किया था गेम का, वो सारी चीजें आपको बतानी है। So he invented, he had invented many games of his own. आ गया, he loves to play, he loved to play and उन्होंने इन्वेंट किया गेम। एक कौन सा था? एक था one was rolling marble on his flat belly, अपने फ्लैट बेली पे वो क्या करता था, मार्बल्स को रख देता था और उसको रोल करता। Another was keeping the ball on the high end of the suitcase. एक सूटकेस था जो थोड़ा सा क्या हो गया था, खराब हो गया था, सो दैट्स वाई वो सूटकेस थोड़ा सा टेढ़ा हो गया था और उसके ऊपर भी वो बॉल रख करके क्या करता था, खेलता था। Waiting at the other end for its arrival, और उसके दूसरी तरफ आने का वेट करता था। What was the most fascinating thing for Valli? Valli वाला चैप्टर मतलब मैडम राइड्स द Bus. Madam rides the bus का ये चैप्टर का क्वेश्चन है। मोस्ट फैसिनेटिंग थिंग क्या थी वल्ली के लिए? Bus, the bus that travelled between and the nearest town, उसके विलेज से, बिटवीन विलेज, उसके विलेज से लेकर के नियरेस्ट टाउन की तरफ, नजदीकी जो उनका शहर है वहां तक ले जाती थी। वही उनके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज थी और उसी के लिए वो डिजायर करती है कि मुझे यही करना है। Why does Valli refuses to look out of the window on her way back? Back मतलब वापस। वो वापस जाते वक्त कभी विंडो से बाहर नहीं देखती है, वो मना कर देती है, नहीं देखती है। क्यों वो नहीं करती है? सो रिमेंबर दैट इंसिडेंट. वो इंसिडेंट याद करो बच्चा कि जब वो जाती है तो देखती है there was a young cow जो उनकी, जो उनकी बस के आगे क्या कर रही होती है, इधर उधर इधर उधर कर रही होती है। And after looking at that Valli get excited and she clapped. वो बहुत इंजॉय करती है इस मोमेंट को। But when she was returning, जब वो वापस आ रही होती है इन द सेम बस, तो अब क्या देखती है that there was a corpse, वहां पे एक डेड यंग, वही सिमिलर काउ जो है वो डेड यंग काउ पड़ी है। एंड दैट साइट, उसकी वजह से she was upset and she started like, मतलब उसे रोना आ गया था, शी गेट अपसेट, सैड हो चुकी थी वो बहुत ज्यादा। So that's why after looking at that उनका मन खराब हो गया and she she refuse to look out of the window. उन्होंने मना कर दिया कि मैं आगे नहीं देखूंगी। Yes ma'am, yes ma'am, yes ma'am, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हाँ जी। सो, यही लिखना है। Valli refused to look out of the window on her way back because the memory of the dead cow haunted her. क्योंकि वो मेमोरी उन्होंने देखा और उसको देखने के बाद में उन्हें लगा कि ओ my God, and dampening her enthusiasm, और उनके एंथुजियाज्म को भी डैम्प कर दिया। How much money, very important question, बहुत इजी क्वेश्चन। उन्होंने कितने पैसे सेव किए थे? शी सेव्ड सिक्सटी पैसा, बट लिखना पूरा है, she saved sixty paisa for the bus ride. Bus ride के लिए उन्होंने कितने सिक्सटी पैसे को सेव किया था। Then what type of a person was the conductor? Conductor के बारे में पूछा जा सकता है। इसका एक ही क्वेश्चन है जो वल्ली के अलावा किसी के बारे में पूछा जाएगा तो कंडक्टर के बारे में, वल्ली के अलावा अगर किसी के बारे में पूछा जाएगा तो वो होगा कैनाल के बारे में या उनका जो जर्नी है उसके बारे में। एक तो वल्ली के बारे में क्वेश्चन आ सकता है, एक आ सकता है कंडक्टर के बारे में और एक उनकी जर्नी के बारे में। ये तीन क्वेश्चन, उसके आउट ऑफ कुछ भी क्वेश्चन नहीं आएगा। आ, मैंने अभी लाइक का रिक्वेस्ट भी नहीं किया था, बट आई कैन सी कि बहुत सारे लाइक्स आ रहे हैं। मैंने नहीं रिक्वेस्ट किया बट स्टिल अभी भी लाइक्स बढ़ रहे हैं, तो ये मुझे अपने लिए अच्छा लग रहा है। साथ ही साथ में तुम लोग मुझे इतना सपोर्ट कर रहे हो, ये भी बहुत अच्छा लग रहा है। ये सपोर्ट बनाए रखना, दैट्स इट, यही कहूंगी। थैंक यू सो मच, आप लोगों का ये सपोर्ट हमेशा रहे मेरे साथ में, और इसी तरीके से मैं अपने पूरे एफर्ट्स दूंगी, तुम्हें याद करवाऊंगी, पचास बार रिपीट करना है, पचास बार रिपीट करवाऊंगी, पर तुम्हें याद करवा दूंगी मैं। Thank you so much. दो क्या है answer? The conductor was a very wise man and he knew how to tackle and talk with the passengers. वो बहुत ही वाइज था, उसे पता था कि क्योंकि रोज उसके पास में नए पैसेंजर्स आते हैं तो उसे पता था, था किससे कैसे बात करनी है, ठीक है। ही वाज फॉन्ड ऑफ, उसे किसकी थी फॉन्ड ऑफ जोक्स, वो मतलब बहुत ज्यादा जोक्स क्रैक करते थे, उनको मजा आता था।
And he was very jolly nature, बहुत ही जॉली नेचर के थे, और इसी जॉली जॉली नेचर से उन्होंने बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे थे टू वल्ली। वल्ली को बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे थे उन्होंने। गौतम माँ, यानी कि हम लोग सेकंड लास्ट चैप्टर पे आ चुके हैं। सेकंड लास्ट चैप्टर कौन सा है? The sermon at Banaras. तो what did Gautam chance to see one day? एक दिन उन्होंने क्या देखा था? ये क्वेश्चन ना बेटा इतनी बार रिपीट हुआ है, ये मेरे को टर्न करके देखने की भी जरूरत नहीं है। सबसे पहले एक सिक मैन को देखा था, सिक मैन के बाद में उन्होंने क्या देखा था जल्दी से बताओ फटाफट से in the comment section. I really don't want to look here, मुझे तुम्हारे कमेंट से समझ में आ जाना चाहिए। You will support me, thank you so much. बस इसी तरीके से सपोर्ट देते रहिएगा, अपना प्यार देते रहिएगा, और मैं अपने सैटरडेज तुम्हें न्यौछावर करती रहूंगी। <laughs> मेरे सैटरडेज मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं भाई, और उतने ही ज्यादा मैं क्लासेस ले रही हूँ सैटरडेज को। पूछिए अश्विनी एंड अभिषेक गुप्ता, आपको कुछ पूछना है, you can ask me. Poor woman नहीं था, no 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 no, बहुत गलत हो गया, बहुत गलत आंसर्स आ गए, नो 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 नो। अरे बेटा उन्होंने क्या देखा था? सबसे पहले एक सिक मैन देखा था, उसके बाद में सिक मैन के बाद में ओल्ड मैन देखा था, उसके बाद में एक प्रोसेशन जाते हुए फ्यूनरल प्रोसेशन, हालांकि यहाँ पे ये देखा, ये देखो ये रहा फ्यूनरल प्रोसेशन, और लास्टली एक मंक देखा था जो कि आर्म्स, आर्म्स मतलब भिक्षा, भिक्षा मांग रहा था, है ना, वो क्या मांग रहा था? भिक्षाम देही, लाइक भिक्षा मांग रहा था। ये चार तो कंटिन्यूअस याद करना है बेटा, ये तो याद करके ऐसे लिख लेना है कि कोई क्वेश्चन आए तुम्हें ये लिखना है। गौतम बुद्ध से रिलेटेड कुछ भी क्वेश्चन आए ये लिखना जरूर है। क-, आ, उसके बारे में बात नहीं कर रही हूं मैं, किसा गौतमी के बारे में नहीं, गौतम बुद्ध से रिलेटेड कुछ भी क्वेश्चन आए ये चार पॉइंट तो लिखने ही है। क्या है चार पॉइंट? पहला पॉइंट है किस किस को देखा था उन्होंने, वो वाला पार्ट है, और दूसरा पॉइंट कौन सा है? लाइफ और डेथ के प्रोसेस के बारे में उन्होंने बात की है। चलिए moving to the next question. Ma'am PDF कहाँ मिलेगी? जहां रोज मिलती है बेटा, पहली बार आए हो क्या? टेलीग्राम चैनल पे रोज मिलती है, वहीं पे मिलेगी तुम्हें हमारी ये PDF. Now how many days, कितने दिनों के लिए उन्होंने मेडिटेट किया था? तो ही मेडिटेटेड फॉर सेवन डेज। आपको एज इट इज लिखना है answer. He got enlightenment after the meditation of seven days. Seven days के बाद में उन्होंने किया था। What did, uh, Buddha ask Kisa Gautami to bring? क्या? Handful of mustard seeds. ये रहा handful of mustard seeds. That's it यार, that's it, that's it. इतना सा लिखना है तुम्हें आंसर। इस आंसर के लिए तो अपनी जान लगा सकते हो तुम, इस आंसर के लिए अपनी जान लगा सकते हो कि उन्होंने मांगा था mustard seed for a house where no one had died, कोई किसी की डेथ ना हुई हो, व-, उस ऐसे घर से उनको क्या लाना था? Handful of mustard seeds लेके आने थे। Moving to the next question, और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास में आता है यहाँ पे लोमोव वाला chapter, the last chapter we have and that chapter is the proposal. The proposal chapter में से जो क्वेश्चन आता है यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। आ, हेलो हेलो हेलो, बेटा ये सारे बोर्ड्स के लिए इंपॉर्टेंट है, आप क्यों नहीं समझते हो? जो सारे बोर्ड्स होते हैं ना वो कहीं ना कहीं आपस में ही क्वेश्चंस को रिपीट करते हैं। मैं जब एनालिसिस करती हूँ ना क्वेश्चन पेपर्स का, मैं सारे बोर्ड्स को लेकर के बैठती हूँ। सबसे पहले मैं सीबीएसई बोर्ड का लेती हूँ क्योंकि उसी को सब जने फॉलो करते हैं। आप देखा करो सीबीएसई में आया है ना तो उसके बहुत ज्यादा चांसेस बनते हैं कि वो स्टेट बोर्ड्स में भी आते हैं, तो सबसे ज्यादा वेटेज होता है सीबीएसई बोर्ड का। उसके बाद में जैसे अगर हम बात करें राजस्थान बोर्ड की, तो वो तो मैंने, मैंने खुद मैंने राजस्थान बोर्ड में पढ़ाई करी है, पढ़ाया भी है वहां पे, तो उसको तो मतलब आप मान लो कि अगर आप राजस्थान बोर्ड से हो तो आपको जितना पढ़ा रही हूँ ना उसमें से आपको अस्सी परसेंट क्वेश्चन मिल जाएंगे। जितना पढ़ा रही हूँ वो अस्सी परसेंट क्वेश्चंस आपको वहां पे मिल ही जाएंगे डेफिनेटली। फिर एमपी बोर्ड आता है, यूपी बोर्ड आता है, झारखंड बोर्ड आता है, बिहार की तो बुक्स ही अलग है, बिहार की बुक्स अलग है, इसलिए मैं उसको नहीं प्रेफर करूंगी कहना कि आपके आएंगे क्योंकि चैप्टर ही अलग है। बाकी जो सारे हैं ना उनमें भी ऐसा ही होता है कि एक बार इस बोर्ड ने क्वेश्चन दिया, दूसरी बार उस बोर्ड ने क्वेश्चन दिया, या फिर उन्होंने खुद ने ही रिपीट कर दिया। तो डोंट वरी एट ऑल, ये सारे बोर्ड्स में आने वाले क्वेश्चन है। आपका खुद का जब क्वेश्चन पेपर आएगा आप चेक कर लेना, मुझ पर ट्रस्ट रखो बेटा, मैं तुम्हारा टाइम वेस्ट नहीं करूंगी। So why, how and why did Lomov come to meet the Chubukov family? Chubukov family के पास क्यों आता है? For the hand off, to ask for the hand off, and hand off मतलब हाथ मांगना नहीं, for the proposal, marriage proposal for Natalia, है ना, तो वही लिखना है आपको। Lomov came in formal evening dress, कैसे आया था? Wearing a jacket, jacket पहन के, gloves on, white gloves पहन के। He had come to meet the Chubukov family. अब देखो कैसे आया था वो बता दिया, क्यों आया था ये है, ये क्यों आया था? To put his proposal for Natalia and he wanted to marry her. सारी चीजें याद है बेटा। What is the alignment that Lomov is suffering from? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि लोमोव को क्या दिक्कतें थी। एक तो वो 35 इयर्स का हो चुका था, दूसरा ही वांटेड अ कंपनी, उसको एक कंपनी चाहिए थी, तीसरा he was a palpable person, that means कि उसे वीकनेस थी, अजीब काइंड की वीकनेस थी और वो हार्ट वीक पर्सन था, है ना। So Lomov is a 35 years old, he is high time that he should settle for a quiet and regular life, उसे अब सेटल होना था लाइफ में। He is suffering due to a weak heart, मैंने बोला था ना उसका हार्ट बहुत वीक है, हार्ट वीक आ गया, weak heart, and sleep sickness as well, साथ ही साथ में उसको स्लीप सिकनेस भी थी, नींद भी कम आती थी। In need of a companion, उसको एक साथी की जरूरत थी, हु मे लुक आफ्टर, जो उसका ध्यान रख सके। He wants to get married and for that reason he wants to get married. और हमारा ये लास्ट क्वेश्चन था। तो देखो प्रपोजल में से इतना नहीं आते हैं क्वेश्चंस, दैट्स वाई मैंने दो ही क्वेश्चंस करा है, इसमें से इतने क्वेश्चंस नहीं आते हैं। If you have any questions right now you can tell me in the comment section. मेरी तरफ से मैंने तुम्हें सारे दो दो नंबर के क्वेश्चंस करवा दिए हैं, जितना मेरे पास में ज्ञान का सागर था वो मैंने तुम्हें समर्पित कर दिया है। अब तुम्हारी मर्जी कितनी बार डुबकी लगाओगे और कितना याद कर लोगे, कितना अपने पास में इकट्ठा कर लोगे, सो दैट एग्जाम्स में तुम्हारे काम आ जाए। चलिए ओके, आपने अगर फर्स्ट टाइम अटेंड किए, सेकंड टाइम अटेंड किए, कुछ भी है, ये दो दो नंबर के क्वेश्चंस एग्जाम से पहले एक बार जरूर से करके चले जाना। एग्जाम से पहले टू एक्स की स्पीड पे दो बार रिपीट कर लेना, बस that's it, I want that. Okay, thank you ma'am. Passages करा दूंगी, पैसेजेस करा दूंगी, don't worry. Thank you, thank you, thank you everyone, thank you. और तुम लोग थैंक यू बोल रहे हो मुझे, thank you, thank you everyone. आ, बिल्कुल आपको कोई भी अगर नेक्स्ट अपकमिंग क्लासेस में कोई ऐसा वन शॉट चाहिए या कुछ भी आपको ऐसा टॉपिक लग रहा है जो आपके लिए डिफिकल्ट है, मुझे बता दीजिएगा, मैं उसको बहुत ईजी तरीके से पढ़ाने की कोशिश करूंगी। And till then you have to remain as happy as this. Okay, bye bye.